हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं Manforce 100 mg tablet के बारे में। जी हाँ, Manforce 100 mg tablet ऐसी टैबलेट है जिसका उपयोग और इसका दुरुपयोग भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। मेनली ये आपका Erectile dysfunction या कह लीजिए नपुंसकता को ट्रीट करने के लिए दिया जाता है। तो आज हम जानेंगे Erectile dysfunction क्या होता है और इस Manforce 100 mg के अंदर क्या मेन कंटेंट मिला हुआ होता है, क्या इसका यूजेस है, क्या इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, क्या साइड इफेक्ट, क्या प्रिकॉशन, मतलब इस टैबलेट की संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। साथ ही साथ आपके जो भी डाउट हैं इस टैबलेट से रिलेटेड उसको भी क्लियर करेंगे। यानी कि हम ये बताएंगे कि ये हमारी जो टैबलेट है कब दी जाती है, क्या इसका साइड इफेक्ट होने वाला है, इसको लेने का सही तरीका क्या है और कब इसे नहीं लेनी चाहिए, मतलब कंप्लीट information देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। चलिए स्टार्ट कर देते हैं डियर। Manforce 100 mg के टैबलेट के अंदर जो मेन हमारा कंटेंट मिला होगा वो है सिल्डेनाफिल, जो कि 100 mg के अमाउंट में होगा। मैन्युफैक्चरर की बात करें तो मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। 30 डिग्री के लिए स्टोर करते हैं डियर, और चार टैबलेट यानी एक स्ट्रिप की कीमत दो सौ पचपन रुपए के आसपास होगी। बात करेंगे कहां पे यूज किया जाता है, तो मेनली आपका Erectile dysfunction या कह लीजिए इंपोर्टेंस को ट्रीट करने के लिए होता है। अब हम बात करेंगे डियर Erectile dysfunction होता क्या है। देखिए, जब सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान आपके पेनिस में, आपके लिंग में प्रॉपर इरेक्शन या प्रॉपर तनाव नहीं हो पाता या आपका इजैकुलेशन जल्दी हो जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, Erectile dysfunction बोलते हैं। ये अलग-अलग कारणों से हो सकता है। कभी-कभी क्या होता है, स्ट्रेस के कारण, तनाव के कारण भी हमारा इरेक्शन अच्छे से नहीं हो पाता। तो इसी इरेक्शन को, इसी Erectile dysfunction को ट्रीट करने के लिए और आपके पेनिस को प्रॉपर इरेक्शन या तनाव देने के लिए ये टैबलेट मेनली दी जाती है। प्रॉपर जब पेनिस में ब्लड की सप्लाई नहीं हो पाती तभी ये टैबलेट दी जाती है, यानी कि ये ब्लड सप्लाई को क्या करता है, प्रमोट करता है to the, towards the penis, इसीलिए इसको दिया जाता है। तो मेनली आपका Erectile dysfunction को ट्रीट करता है, साथ ही साथ इरेक्शन को मेंटेन करने के लिए यानी तनाव मेंटेन करने के लिए ये टैबलेट बहुत ही ज्यादा जानी जाती है। बात करेंगे डियर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, तो कैसे हमारा ये वर्क करेगा, तो मेनली एक तरह से फास्फोडाइस्ट्रेज टाइप फाइव यानी पीडीई फाइव इनहिबिटर क्लास की मेडिसिन है, जो कि पेनिस तक क्या करेगा, ब्लड के फ्लो को बढ़ा देगा। जब ब्लड के फ्लो को बढ़ा देगा तो पेनिस हमारा इरेक्ट हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा, साथ ही साथ सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए वो हमारा मेंटेन हो जाएगा। इसीलिए इस टैबलेट को बनाया गया है कि भैया किसी में अगर इरेक्शन अच्छे से नहीं हो रहा है, Erectile dysfunction की समस्या है, तो वो ये टैबलेट ले सकता है। लेकिन होता क्या है कि कुछ लोग शौक में या ऐसे मजे के लिए वो क्या करते हैं, इसको कंज्यूम कर लेते हैं, जो कि उनके लिए दुष्प्रभाव साबित करता है। बात करेंगे डियर इसके डोजेस की, तो मेनली इसका डोज हमेशा आपके डॉक्टर के सलाह के बाद ही होना चाहिए, खुद से कंज्यूम नहीं करना चाहिए। जब डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करे तभी इसे कंज्यूम करें। साथ ही साथ इसे फूड के साथ लेने से ज़्यादा बेहतर होगा। साथ ही साथ इसे सेक्स के पहले आपको एक घंटे पहले लेना होता है ताकि इसका अच्छा असर देखने को मिल सके। बात करेंगे डियर कुछ प्रिकॉशन की, तो मेनली ये हमारा मेन के लिए होता है, ये हमारे मेंस के लिए होता है। कभी-कभी क्या होता है, एक भ्रांतियां फैली होती हैं कि भैया ये वुमेन में भी दिया जा सकता है, वुमेन के लिए भी अच्छा होता है, तो ये गलत बात है। ये सिर्फ मेन के लिए इंटेंडेड होता है। साथ ही साथ अगर हार्ट वाले डिजीज वाले पेशेंट हैं आप या लीवर प्रॉब्लम है आपके अंदर, तो इस टैबलेट को लेना अवॉइड करें। साथ ही साथ आपको अगर स्ट्रोक हुआ है, हार्ट अटैक हुआ है, तो भी आप इसे लेना अवॉइड करें या डॉक्टर के सलाह के बाद ही कंज्यूम करें। और ये हमारे जो हमारे एंजाइना वाले पेशेंट हैं, चेस्ट पेन वाले पेशेंट हैं, नाइट्रेट ड्रग ले रहे हैं, उनमें भी ये टैबलेट नहीं दी जाती, उनके लिए भी घातक सिद्ध होती है। बात करेंगे डियर कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो इसे लेने के बाद थोड़ा सा नोजिया वगैरह हो सकता है, हेडक देखने को मिल सकता है, विजन आपका थोड़ा सा धुंधला ब्लड हो सकता है, डिजीनेस, इनडाइजेशन और नाक स्टफी नोज हो सकता है, मसल में पेन हो सकता है। साथ ही साथ आपके फेस पे, ईयर पे, नेक पे और आपके गले एरिया पे क्या हो सकता है, थोड़ा सा फ्लशिंग यानी वार्मथ फीलिंग, गरम गरम फील हो सकता है डियर। सो डियर स्टूडेंट, ये थी आपके क्या Manforce 100 mg tablet. जी हाँ, Manforce 100 mg tablet erectile dysfunction के लिए दिया जाता है और इसका दुष्प्रभाव भी बहुत ज़्यादा होता है। तो उम्मीद होगी ये Manforce 100 mg tablet की जानकारी आपको समझ में आई होगी। जानकारी अच्छी लगी हो, कुछ सीखने को मिला हो, वीडियो से कुछ वैल्यू मिली हो, तो इस वीडियो को औरों तक जरूर Share करें। अगली मेडिसिन, अगली दवाई किसके बारे में बताएं उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक डली हुई है, वहां पे जाके जरूर विजिट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.